नमस्कार स्वागते आपका जेजी न्यूज में मैं हूँ आपके साथ अमन मंडियों में फसल के उठान कारे में तेजी लाई जाए ताकि किसानों को अपनी फसल बेचने में कोई परिशानी नहीं हो उठान कारे में किसी भी परकार की किताई को बरदाश नहीं किया जाएगा इस कारे के लिए जो भी जरूरी विवस्था हो उसको पूरा किया जाए यह निर्देश उपायक्तार की सिंग ने मंगलवार को अनाज मंडी सिर्सा के निरक्षन के दोरान दिये इस दोरान SDM राजेंदर कुमार सहित समंधित अधिकारी भी मजूद रहे उन्होंने अनाज मंडी में उठान कारे की ववस्था बारे अधिकारियों से जानकरी ली उन्होंने कहा कि गेहूं की फसल का साथ की साथ उठान होना चाहिए उठान के भाब में मंडी में कोई भी अववस्ता ना होने उन्होंने अधिकारियों को उठान के लिए लगाए गए वहानों की रिपोर्ट तलब करते हुए कहा कि जरूरत अंसार गाड़ियों की संख्या बढ़ाई जाए इस दोरान उन्होंने मंडी एस्सोशेशन परधान आरतियों को भी इसकारह में सयोग करने को कहा इसके साथ ही उन्होंने अधिकारियों को मंट्री में पैजल साफ सफ़ाई जरूरी विवस्ता को सुनिश्चित करने बारे जिधा दिशा निर्देश दिये इसके अपरान पायुक्त ने FCI के गदान का भी इन्रेक्शन कर दिये कि फसल को उतारने में किसी भी परकार की पुता ही बर्दाश नहीं की जाएगी कोई भी ऐसा करता है तो उसके खिलाफ कानूनिक करवाई अमल में लाई जाए